Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज है 14 अप्रैल 2021, एक नई दिन के करंट अफेयर्स की शुरुआत करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने जहां झुग्गी वही मकान योजना को शुरू किया है? तो जहां झुग्गी वही मकान योजना को शुरू किया है दिल्ली की सरकार ने। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। जहां झुग्गी वही मकान योजना का उद्देश्य है, इस योजना के तहत झुग्गी बस्तियों में रहने रह रहे बेघर परिवारों के लिए फ्लैट्स बनाए जाएंगे, जिससे इन परिवारों को अच्छी जिंदगी मिल सके और इस योजना के तहत असमानता को कम किया जा सके। नई दिल्ली की बात करें, इसकी स्थापना किसने की थी? ये था अंगपाल, जो कि तोमर वंश के शासक थे। इसके अलावा दिल्ली की जो यहाँ पर राजकीय पशु है वो है नीलगाय और पक्षी है घरेलू गोरिया। इसके अलावा पेड़ है गुलमोहर। इसके अलावा राजकीय फूल है अल्फाफा। इसके अलावा मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उपराज्यपाल अनिल बैजल आते हैं। महिला, पहली महिला शासिका ये थी रजिया सुल्तान। इसके अलावा दिल्ली में स्थित जो प्रमुख स्टेडियम है, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम है, शिवाजी स्टेडियम है, अरुण जेटली स्टेडियम है, जिसका पहले नाम क्या था आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इसके अलावा अंबेडकर स्टेडियम है, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम है, ये सारे के सारे ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर स्टेडियम आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, गुइलार्मो लासो ये किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? गुइलेर्मो लासो जो है ये बने हैं इक्वाडोर के। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। इक्वाडोर दक्षिणी अमेरिका दक्षिणी महाद्वीप में स्थित है यहाँ पर। इसके अलावा राजधानी है क्यूटो और करेंसी है यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर। इसके अलावा जब हम बात करते हैं राष्ट्रपति की, तो यहाँ पर गुइलार्मो लासो जो है यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। टॉप पांच कंट्रीज के अगर हम राष्ट्रपतियों की बात करें, अफगानिस्तान के राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी, ब्राजील के राष्ट्रपति हैं जेर बोल्सोनारो, इसके अलावा बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद, कोसोवो के राष्ट्रपति हैं वजोसा ओसोमानी सामुर्दुयू, इसके अलावा मिस्र के राष्ट्रपति हैं अब्दुल फतेह। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, international day of human space flight, ये कब मनाया गया है?
ये मनाया गया है 12 अप्रैल को। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 7 अप्रैल 2011 को पराजित एक प्रस्ताव के, पारित एक प्रस्ताव के बाद से हर साल 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाने की घोषणा की थी। पूर्व सोवियत संघ के नागरिक यूरी गागरिन ने 12 अप्रैल 1961 को वो यहाँ पर वोस्टोनो, वोस्टोक नामक अंतरिक्ष यान से अंतरिक्ष के लिए पहली उड़ान भरी थी, जिसके साथ वे अंतरिक्ष पर जाने वाले पहले व्यक्ति बन गए थे। यूरी गागरिन को इस अंतरिक्ष उड़ान के उपलक्ष्य में हर दिवस यहाँ पर इस दिन के रूप में यहाँ पर मनाया जाता है। और इसके अलावा 12 अप्रैल 1981 को कोलंबो द्वारा लॉन्च किए गए पहले space shuttle S T S one की तिथि को भी यहाँ पर याद किया जाता है। पाँच पॉइंट अगर हम बात करें स्पेस एजेंसियों के बारे में तो कौन-कौन से हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसरो की, तो आप जानते हैं भारत की स्पेस एजेंसी है यहाँ पर जाना की, तो जाना जो है ये बेसिकली जापान की है। इसके अलावा नासा अमेरिका की है, कारी है यहाँ पर दक्षिणी कोरिया की। इसके अलावा यहाँ पर रोस्कोस्मोस जो है ये है रूस की स्पेस एजेंसी का नाम। दिलीप वालेसे पाटिल ये किस राज्य के गृह मंत्री नियुक्त हुए हैं? ये मंत्री बने हैं, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा डी, महाराष्ट्र के। देखिए सबसे पहले हम महाराष्ट्र की बात करते हैं। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे। महाराष्ट्र के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। महाराष्ट्र के मुख्य न्यायाधीश है दीपांकर दत्ता। महाराष्ट्र के पशु है गिलहरी, राजकीय पक्षी है कबूतर, राजकीय वृक्ष है यहाँ पर आपका, यहाँ पर राजकीय पशु है गिलहरी। ठीक है, अगर हम यहाँ पर भाब, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की बात करें, इसका मुख्यालय महाराष्ट्र राज्य के मुंबई शहर में स्थित है। भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state bank, bank of Baroda India, central bank of India, union bank of India, Axis bank, HDFC bank, ICICI bank, Yes bank, Kotak Mahindra bank, SEBI bank, यहाँ पर एनएससी बैंक, इसके अलावा बीसीसीआई बैंक, बीएससी बैंक, ये सभी का मुख्यालय कहाँ पर है? ये सभी के सभी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र के प्रमुख हवाई अड्डे जो है वो कौन-कौन से हैं? तो पहले तो है छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, बाबा साहेब अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, महाराष्ट्र के मंदिर है कैलाश मंदिर एलोरा और महाबलेश्वर मंदिर। नियुक्तियों की बात की जाए, संसदीय कार्य मंत्रालय के सचिव ज्ञानेश कुमार हैं। भारतीय सेना के कैप्टन बनने वाले पहले सांसद अनुराग ठाकुर हैं। कर्नाटक लोक सेवा आयोग केपीएससी के अध्यक्ष हैं शिव, शिव शंकरप्पा एस साहुकर।
कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महासचिव हैं मुकमित एस भाटिया। हरियाणा कर्मचारी चयन के अध्यक्ष हैं भोपाल सिंह। हंड्रेड आईपीएल मैच जीतने वाली तीसरी टीम कौन सी बन गई है? कोलकाता नाइट राइडर्स। यहाँ पर चौदहवें सीजन के अंदर इन्होंने यहाँ पर तीसरे मैच में सनराइज हैदराबाद को 10 रन से हरा हरा दिया था और के के आर को आईपीएल में सौवीं जीत यहाँ पर मिल गई है। आईपीएल लीग में सबसे ज्यादा मैच जीतने के मामले में कोलकाता नाइट राइडर्स सबसे तीसरे नंबर पे है। मुंबई इंडियंस 204 के साथ यहाँ पर टॉप पर यहाँ पर है। 204 मैचों में से 120 इन्होंने जीते हैं टोटल। महेंद्र सिंह धोनी की चेन्नई सुपर किंग 180 मैचों में इन्होंने यहाँ पर टोटल जीते हैं 106। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाएगा। IPL Indian Premier League IPL का पहला संस्करण 2008 में खेला गया। इसमें से विजेता टीम राजस्थान रॉयल्स थी और उप विजेता टीम थी चेन्नई सुपर किंग। 2020 में आईपीएल का तेरहवां संस्करण यूएई में आयोजित किया गया। आईपीएल 2020 में विजेता टीम जो है ये कौन सी रही है? मुंबई इंडियंस रही है। 2020 में एल राहुल को ऑरेंज कैप यानी कि सर्वाधिक रन बनाने के लिए सम्मानित किया गया था और यहां पर पर्पल कैप दिया गया था कागिसो रबाडा को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर बन जाएगा। सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता जिसे हम कहते हैं आरसीईपी, इसको लागू करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? Singapore. RCEP regional comprehensive economic partnership, क्षेत्रीय व्यापार आर्थिक साझेदारी, एक बहुराष्ट्रीय व्यापार साझेदारी है जिसमें 10 आसियान अर्थव्यवस्थाओं के साथ ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, न्यूजीलैंड, यहाँ पर दक्षिणी कोरिया शामिल है। आरसीईपी में नवंबर 2020 में 15 भागीदारी देशों द्वारा हस्ताक्षर जो हस्ताक्षर है वो किए गए थे और इसमें भारत ने इसे 2019 में चुना था। इस व्यापारिक करार का मकसद आरसीईपी में देशों के बीच व्यापार को सुगम बनाना है और सिंगापुर ने आरसीईपी समझौते की पुष्टि की, जो चीन ने चीन के नेतृत्व में दुनिया का सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता बन गया है। ऐसा करने के बाद सिंगापुर आरसीईपी की यहाँ पर पुष्टि जो है यहाँ पर रेटिफाइड जो है करने वाले 15 प्रतिभागी देश में यहाँ पर पहला बन गया है। सिंगापुर राजधानी है सिंगापुर सिटी, सिंगापुर डॉलर है करेंसी। यहाँ पर हलीमा याकूब है राष्ट्रपति, ली सीन लूंग है प्रधानमंत्री।
किस राज्य की सरकार ने फ़िल्म स्टार सोनू सूद को कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर चुना है? ये चुना गया है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा सी, पंजाब, जिसकी स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। राजधानी है चंडीगढ़, गवर्नर है विजेंद्र पाल सिंह बदनौर, मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, कांग्रेस पार्टी से आते हैं। मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा। एक पड़ोसी देश भी है जिसका नाम है पाकिस्तान। तीन पड़ोसी राज्य हैं राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश। लोकसभा की तेरह सीटें हैं, राज्यसभा की सात और विधानसभा की हैं एक सौ सत्रह। छत्तीसगढ़ वीरनी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? दूती चंद्र को। देखो छत्तीसगढ़ वीरानी पुरस्कार जो है यहाँ पर वीरनी पुरस्कार जो है ये खेल सहित विभिन्न क्षेत्रों में भारतीय महिलाओं के योगदान को दिया जाता है। भारतीय धावक है दूती चंद्र, इनको छत्तीसगढ़ की सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ वीरानी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और उन्हें यह पुरस्कार 14 अप्रैल 2021 को वर्चुअली दिया गया है। Wisdom for startups from grownups discovering corporate Ayurveda, ये बुक अभी लॉन्च हुई है, इसके लेखक कौन है? उपयुक्त दोनों, यानी कि आर गोपाल कृष्ण और आर गोपाल नारायण। ठीक है, अगर हम यहां पर टॉप बुक्स की बात करें तो सबसे पहले आपको यहां पर इनका रिवीजन कर लेना है। ठीक है, अगला देखो क्या है क्वेश्चन, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी को आसानी से लागू करने वाला सार्थक योजना को किसने शुरू किया है? रमेश पोखरियाल निशंक ने। देखो Sarthak student and teacher holistic advancement through quality education, केंद्रीय मंत्री शिक्षा मंत्री है रमेश पोखरियाल निशंक। इन्होंने राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों की नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के उद्देश्यों और लक्ष्यों को हासिल करने के में सहयोग के लिए गुणवत्तापूर्ण पूर्ण शिक्षा के जरिए छात्रों और शिक्षकों का समग्र विकास यानी कि सार्थक योजना की शुरुआत की गई है। इससे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की नई नीति शिक्षा नीति जो है यहाँ पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी एनईपी 2020 के लक्ष्य और उद्देश्यों को यहाँ पर समझने में मदद मिलेगी। आज मैंने कुछ अलग किया है। आज मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछा है वो इसी वीडियो में आपको एक बार पढ़, पढ़ाया जा चुका है, तो आज आप लोग सभी लोग ट्राई करेंगे इस क्वेश्चन का आंसर देने का कोशिश करेंगे ताकि आपको ये पता लग सके कि आज आपने कितना अर्न किया है। आज का आपका टेस्ट का क्वेश्चन है, दिलीप वालसे पाटिल को किस राज्य का गृह मंत्री नियुक्त किया है? कमेंट करके, और इसके बारे में अगर आपके पास एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है तो वो भी आप बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हाँ शेयर जरूर कीजिए ताकि एक मोटिवेशन बना रहे। Thank you everyone.